Welcome to learning well. काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। वेल सो Myanmar को जानने से पहले देख लेते हैं कि भाई साहब की टेरिटरी किस किस से लगती है और कौन कौन से अपने स्टेट भी साझा करते हैं उसके साथ अपनी टेरिटरी। सो Myanmar आपको देखने को मिल रहा है, ये रहा चाइना, ये रहा लाओस, थाईलैंड, और यहाँ पर आपको बे ऑफ बंगाल देखने को मिलेगा। ये अंडमान सी है, यहाँ पर बांग्लादेश के साथ भी है और यहाँ पर इंडिया के साथ में भी है। एक बार एक ही सांस में जब बोलते हो तो सांस फूलने लग जाती है। सो, एक क्वेश्चन मेरा अभी ये है, कमेंट बॉक्स में आंसर देना कि कितने स्टेट Myanmar के साथ अपना बॉर्डर साझा करते हैं, अपने स्टेट यानी कि इंडिया के स्टेट। कुछ ऑप्शंस मैं दे सकता हूँ, जैसे कि option one, option two, option three, option four. First में आप कह सकते हो कि एक, सेकंड में आप कह सकते हो कि दो, एंड थर्ड में तीन, एंड फोर्थ में फोर। सो, ये सारे ऑप्शंस है, इनके आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए मुझे अभी के अभी। और हाँ, यदि किसी को प्रॉब्लम हो तो ज़रूर मदद करना वहाँ पर। सो, Myanmar को चर्चा करने से पहले हमने Myanmar को छांट लिया है, छलनी से पूरा का पूरा छांट लिया है, जो भी कचरा है वो देख ली, कचरा मतलब हटा दिया है। अब आपको I hope काफ़ी क्लियर हो गया होगा कि Myanmar से कितने तो कंट्रियाँ साझा कर दी है अपना बॉर्डर, अपना कितनी इंडिया के स्टेट है जो Myanmar से अपना बॉर्डर साझा करते हैं, ये सब आपको अभी माइंड में क्लियर हो गया होगा। तो कंटेंट्स में क्या-क्या है? सो कंटेंट में हम पर्सन के बारे में देखेंगे जो छाए हुए हैं Myanmar में। Myanmar के फादर कौन है, जैसे कि हमारे इंडिया के फादर हैं कौन है, ज़रा बताइए कमेंट बॉक्स में, और फिर मैं बताऊंगा आपको कि Myanmar के पिताश्री कौन है। military के बारे में भी और कुछ क्वेश्चन भी मैं आपको दूंगा जो आपको करने ही है। हाँ, पता है कि भाई अपने देश में डेमोक्रेसी है बनी यार, इतना सा तो कर देना यार मेरे लिए। पर्सन के बारे में बात करें तो देखते हैं पर्सन की तरफ। तो ये रहे वो पर्सन, ये है aung san suu kyi, क्या है इसका नाम आप देख लेना, ये मैंने लिख चुक, मैं यहाँ पर लिख दिया है, प्रोनाउंसिएशन करके देख लेना। इनका नाम है aung san suu kyi और एक तरफ है मिन ओंग हैलेंग। सो ये जो मैडम जी है, जो सुन मैडम जी, ये सुन मैडम जी ये कहते हैं ना ये सुन मैडम जी कौन है उसके बारे में भी देख लीजिए, ये इनका परिचय है। ये सुन मैडम जी ये स्टेट काउंसलर, काउंसिलर होता है ना Myanmar का, वहाँ की ये काउंसिलर है और इन्हें nobel peace price भी मिला है। और इनके बारे में और थोड़ा डिटेल में बताऊं तो इनके पिताजी को ही फादर ऑफ Myanmar कहा जाता है। जो इनका नाम है ना aung san suu kyi, जिसमें से जो अंग और सन है ना, अंग सन, ये इनके फादर का नाम है। ज़रूर आप सर्च कीजिएगा गूगल सर्च इंजन में तो आपको ये नाम ज़रूर ज़रूर मिलेगा। हाँ तो ये इनके पिताश्री है, हाँ वो भी पिताश्री किस, ये इनके पिताश्री हैं, हाँ और ये Myanmar के भी पिताश्री हैं, हाँ। तो ये आपको देखने को मिलेगा, aung san suu kyi नाम है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि भाई साहब यहाँ पर एक तो मिन उंग हलांग है, हलांग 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 करके, ये मिंग उंग हलांग है ना, ये और कोई नहीं है, ये military Coup का फर-, military Coup का कप्तान है, military Coup का हेड है। ये भाई साहब ने ही तख्ता पलटी की है। इनके पास मिनिस्ट्री के बारे में बात करूँ ना, कई सारी मिनिस्ट्री देखने को मिलेगी यहाँ पर। इसके पास डिफेंस मिनिस्ट्री भी है, इसके पास इंटरनल पोर्टफोलियो मिनिस्ट्री भी है, इसके पास बॉर्डर मिनिस्ट्री भी है। यार कोई military के पास, कोई army के पास पार्लियामेंट में मिनिस्ट्री भी होती है। ये वो कंट्री है Myanmar. यहाँ पर ये पहली बार नहीं हो रहा है कि इनका तख्ता पलटा है, और भी कई बार देखने को मिला है कि तख्ता पलटी हुई है, तख्ता पलटी हुई है। जैसे कि मैं दो ईयर बताऊं, 1988 में भी तख्ता पलटी हुई है, 1990 में भी तख्ता पलटी हुई है। वहाँ पर जब भी इनके माइंड में लालच आती है तो ये डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को पर भी हावी हो जाते हैं और अपनी सत्ता चलाने के लिए हुगरू हुगरू करने लग जाते हैं। सो ये जो मिन उंग हलांग फलांग है, ये सिर्फ इनका ड्यूरेशन एक साल ही था, बाद में बिचावड़े आराम से खटिया <laughs> रिटायर्ड हो जाते हैं, आराम से अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं। पर नहीं, आ नहीं, अपन प्रेसिडेंट बनेगी, अपने हाथ में भी सत्ता होनी चाहिए। ये सारी इनकी सोचें थी, इन्होंने उसी सोचे के पीछे ये चलते गए। और बात करते हैं इस साइड भी, महिला के आप राइट साइड दे सकते हो, सॉरी ये nobel peace prize award है, इनका नाम है होंग। आप ओंग, ये aung san suu kyi के जो राइट साइड में देखोगे तो यहाँ पर जो चश्मा पैसे, चश्मा पहरे हुए शख्स है, जो माइक वाइक भी आपको दिख रहा है, है ना, तो वो माइक वाइक दिखने वाले सर जी को अभी प्रेसिडेंट चुना गया है। किसके तरफ से? military की तरफ से। पहले जो प्रेसिडेंट थे ये ऊपर वाले सर जी थे, जिनके ये बाल लटक रहे हैं ना नीचे, ये देखो बाल सर पे से आ रहे हैं और बीच में गंजा सा दिख रहा है, खालीपन सा, तो ये पहले प्रेसिडेंट थे। और इनको हटा के फिर अभी चश्मिश जी को लेके आए। यहाँ पर जो इन्होंने ऐनक पहनी हुई है ना, अब इनको लेके आए। सो military Coup ने अब इन्हें सिलेक्ट किया है, इनकी तरफ से अब ये है।
ये देख सकते हो आप फादर ऑफ Myanmar की फ़ोटो है, ज़रा अच्छे तरीके से देखिएगा। जैसे कि हमारे महात्मा गांधी जी है फादर ऑफ इंडिया, जैसे Myanmar के फादर ऑफ Myanmar को इन्हें ही कहते हैं, जिसे आंग शांग नाम है इनका। military के बारे में तो मैंने कहा ना, military के पास तीन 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 मिनिस्ट्री रहती है। military तो ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट ही हो वहाँ की। military के पास में पार्लियामेंट में सीट रहती है, military के पास मिनिस्ट्री रहती है, military के पास क्या नहीं रहता रे, क्या नहीं। military डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की तख्ता पलट देती है। अभी जो वोटिंग हुई थी उसमें डेमोक्रेटिक पार्टी जीती थी, डेमोक्रेटिक पार्टी जीती। उस डेमोक्रेटिक पार्टी को जीतने के बाद भी इसने जो military ने है कुछ अपीलें की, रिक्वेस्ट की इलेक्शन कमीशन ऑफ Myanmar को कि भाई साहब इन वोटिंगों में कुछ गड़बड़ी हुई है, इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। पर election commission fail to find, fail to find. So इसलिए बोला कि अब हम नहीं देखेंगे, अब हम military Coup कर रहे हैं सरकार पर, गवर्नमेंट पर, डेमोक्रेसी इलेक्टिव जो भी चूज़ की गई है गवर्नमेंट पे उस पर। तो फिर सत्ता किसके पास आ गई? फिर military Coup के पास अब सरकार आ गई, उन्होंने सत्ता कर ली। और जो आपने आंग सैन सू देखा था, जिस जो आपने आंग सैन सू देखा था और इनके प्रेसिडेंट को देखा था, इन्हें भी अरेस्ट कर लिया गया, इन्हें भी बंदी बना लिया गया। बात करते हैं कुछ क्वेश्चनों की। मेरा पहला क्वेश्चन है कि Myanmar की कैपिटल क्या है, ये बताइए मुझे। Myanmar में एक कम्युनिटी है जो उसका नाम क्या है जो हमारे यहाँ पर रेफ्यूजी बन के रह रही है। Myanmar से सटे हुए कितने स्टेट है, सॉरी कितने स्टेट नहीं है, कितनी कंट्रियाँ Myanmar से अपना बॉर्डर साझा करती है वो बताइए मुझे। और एक और क्वेश्चन है, Myanmar को और किस नाम से भी जाना जाता है? यानी कि Myanmar को तो Myanmar के नाम से तो जानते ही है, फिर भी उसका एक और नाम है। जैसे कि किसी पर्सन का नेम नहीं होता भाई साहब, किसी का नाम है भाई प्रियांश, फिर उसको बोलते हैं बाबू, यानी कि दो दो पेट नेम वेट नेम भी रहते हैं। वैसे Myanmar का भी एक नेम है, उसके बारे में भी बताइए। ये सारे के सारे आंसर आप COMMENT बॉक्स में देख सकते हैं, सारे के सारे आंसर आप COMMENT बॉक्स में दे सकते हैं। COMMENT बॉक्स आपके लिए खुला है, तो डालिए आंसर और सबको रिव्यू करने दीजिए, सबको सीखने दीजिए। So bye bye.